नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपने चैनल HVS Studies में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपके लिए SSC MTS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आ गया हूं जो कि एक्सपेक्टेड हैं और आपको आने वाले एग्जाम में कहीं ना कहीं किसी ना किसी शिफ्ट में ज़रूर दिखेंगे। हम किसी भी क्वेश्चन के बारे में इर्द गिर्द की सारी बातें यहाँ पर जानने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करके ज़रूर जाइएगा। तो पहला क्वेश्चन है, which type of reproduction occur in hydra. तो हाइड्रा में किस तरीके का रिप्रोडक्शन होता है? मैं तो ये कहता हूँ आप साइंस पढ़ने के लिए नाइन्थ और टेंथ की जो एनसीईआरटी है उसको कवर कर लीजिए, आपके अधिकतर क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में वहीं से आ जाते हैं। तो ये क्वेश्चन वहीं से है, I think ninth की जो नाइन्थ या टेंथ की एनसीईआरटी में से ये क्वेश्चन उठाया गया है। तो हाइड्रा, हाइड्रा में कौन सा रिप्रोडक्शन होता है? सबसे पहले हाइड्रा में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। एसेक्सुअल के ही बहुत सारे टाइप्स हैं, उनमें से अगर बात की जाए तो इसमें बडिंग होता है। अब ये बडिंग क्या है तो मैं अगली स्लाइड में आपको समझाने की कोशिश करता हूं। आंसर आपने देख लिया, सी ऑप्शन सही है। जैसे ये मान लीजिए हाइड्रा है, यहाँ पे साइड में एक गांठ बन गई। अब वो गांठ धीरे धीरे बड़ी होगी और मैच्योर प्लांट का रूप ले लेगी और उसके बाद ये प्लांट से अलग हो जाएगी। ये पूरा प्रोसेस हाइड्रा में होता है, इसलिए इसमें बडिंग प्रोसेस होती है रिप्रोडक्शन करते समय। ठीक है, चलिए यहाँ पर बात करें तो एसेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन होता है इसके ये इसके कौन-कौन से टाइप होते हैं? तो एक है बाइनरी, एक है फ्रेगमेंटेशन, एक है, अ, वेजिटेशन प्रोपेगेशन और एक बडिंग है। और यहाँ पर क्या, यहाँ पर क्या किया गया है, अ, फ्रेगमेंट बनाए गए हैं, अ, माफ कीजिएगा रीजनरेशन यहाँ पर किया गया है और यहाँ पर स्पोर, अ, वेजिटेशन किया गया, स्पोर फॉर्मेशन किया गया है। तो देखिए बाइनरी में क्या होता है, बाइनरी में एक जो ऑर्गेनिज्म होता है वो दो पार्ट्स में टूटता टूटता चला जाता है और फाइनली दो में बन जाता है। उसके बाद यहाँ पर क्या किया गया है, फ्रेगमेंट बनाए गए हैं। जब ये प्लांट है दो पार्ट में टूट गया, ये अलग से डेवलप होगा, ये अलग से डेवलप होगा। और यहाँ पर क्या है, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में होता है कि जो इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, जैसे कि आलू का इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है जिसे हम यूज करते हैं, वो इसका उसका एक आलू का जो सब्सटेंस है वो है। तो आलू में आपने देखी होंगी आंखें बनी होती हैं, आंखें आंखें तो हम कह देते हैं, लेकिन वो गांठ गांठ सी बनी होती है, तो वो क्या करती है, नए आलू उगा देती हैं। उसी तरीके से ये जो प्लांट है, ये जो लीफ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी मार्जिन इंपॉर्टेंट है, तो मार्जिन से नए नए प्लांट उग जाएंगे, तो इसे कहते हैं वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। और यहाँ पर बडिंग मैंने आपको बता ही दिया। ये क्या है हमारा रीजनरेशन। मान लीजिए आप एक पार्ट काट देते हैं तो उसके बाद क्या होगा, नीचे वाला पार्ट तो अपना अलग से, अ, ऑर्गेनिज्म बना लेगा और ऊपर वाला पार्ट अपना अलग से ऑर्गेनिज्म बना लेगा, तो ये होता है रीजनरेशन। ठीक है, यहाँ पर स्पोर फॉर्मेशन बोला गया है, तो यहाँ पर क्या होता है कि ऊपर की तरफ जो बड है इसकी, वहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे स्पोर्स होते हैं। अगर उन स्पोर्स को मसल कर आप ज़मीन में डाल देंगे तो उससे नए प्लांट उग जाएंगे, ठीक है। तो ये सारा होता है। और आप इसका एग्जाम्पल आई थिंक घर में आपने देख सकते हैं, तुलसी वगैरह में आप देख सकते हैं, मतलब बिल्कुल एग्जैक्ट इसका एग्जाम्पल तो नहीं है, लेकिन वहाँ पर भी आप देखेंगे तो ऊपर जो बड़े होती है आप उसको रगड़ते हैं और डाल देते हैं तो वो नई तुलसी उगाती है। तो करीब करीब वैसा ही कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर आपको स्पोर फॉर्मेशन में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which of is the regional music of Goa. तो रीजनल म्यूजिक कौन सा है गोवा का? तो आंसर यहां पर हो जाएगा मांडो। मांडो यहां पर सही ऑप्शन है। मैं आपको थोड़ा यहां पर डिटेल बताता हूं। जैसे उड़ीसा का रीजनल म्यूजिक क्या है, दस काथिया, और आंध्र प्रदेश का क्या है, बुरक काथा, बुरा काथा, और उत्तर प्रदेश का कजरी है, केरला का बूटा सॉन्ग है, कश्मीर का छाकरी है, और उत्तर प्रदेश का सोहर है। बिहार में भी आप सोहर, अगर ऑप्शन भी उत्तर प्रदेश के अलावा बिहार हो तो बिहार भी आप सोहर लगा सकते हैं, क्योंकि बिहार में भी कुछ इलाकों में ये किया जाता है। और गोवा का मांडू, यही क्वेश्चन था आपके लिए। और कुमाऊं, कुमाऊं का बरहामास है, ठीक है। चला आगे बात करें, यहां पर आपको इन्फॉर्म करना चाहता हूं, हमारी एक ई बुक है जो कि जिसमें 2000 क्वेश्चन का बेस्ट कलेक्शन है। 500-500 क्वेश्चंस को यहां पर हमने कंपाइल किया हुआ है। चार सब्जेक्ट्स यहां पर कवर किए हैं। अगर आपके पास नोट्स नहीं बनाए हुए हैं तो आप इस बुक को प्रेफर कर सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे रखा है, वहां से आप इसको परचेस कर लीजिए। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, at what pH value tooth start to decay. जो हमारे दांत हैं, अगर इससे कम पीएच हो जाता है तो हमारे दांत खराब होने लग जाएंगे। तो आंसर हो जाएगा 5.5। अगर 5.5 से कम पीएच हमारे मुंह का हो जाता है तो उस टाइम पर हमारे दांत डिके करने लग जाएंगे, मतलब खराब होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। यहां पर तो हमने पढ़ लिया, लेकिन डेली डेली जो हमारे नॉर्मल यूज होता है उसके बारे में मैंने यहाँ पे लिख दिया है। जैसे HCl, HCl का पीएच 0 आपको मिल जाएगा, और जो अगर HCl oil है तो उसका पीएच 1 होगा। आपको पेपर में 1 ही मिलता है ऑप्शन में, तो 1 ही आपको लगाना है, ये तो नहीं मिलेगा आपको। गैस्ट्रिक जूस की बात करें तो वहां पे 1.4 होता है, वहाँ गैस्ट्रिक जूस तो आपको पता है वहां पर भी HCl अवेलेबल होता है, इसलिए वो एसिडिक नेचर का होता है। लेमन जूस की बात करें तो 2.5 है इसका, विनेगर की बात करें तो 4 है इसका, टोमेटो जूस की बात करें तो 4.1 है इसका, कॉफ़ी की बात करें, आपको बिल्कुल क्लोज कभी नहीं देगा, एक 4 देगा तो एक 8 देगा, एक 1 देगा, इस तरीके से दूर दूर देगा, कभी क्वांटिटी ऐसी नहीं देगा जो बिल्कुल क्लोज हो, तो आप टेंशन मत लीजिएगा इसकी। कॉफ़ी का 5 होता है और सलाइवा का सेवन पॉइंट फोर होता है। और सलाइवा जब इसमें मील मिल जाता है, मील मतलब हमारा खाना मिल जाता है, उसके बाद इसका 5.8 हो जाता है, मतलब एसिडिक नेचर का हो जाता है। और ब्लड हमारा 7.4 होता है, अंडे का 7.8 होता है, टूथपेस्ट का 8 होता है, बेकिंग सोडा का एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि टूथपेस्ट एसिडिक होता है कि बेसिक होता है, तो आपको बता देना है कि बेसिक होता है। बेकिंग सोडा सॉल्यूशन 8.5 होता है और वॉशिंग सोडा का 9 होता है। तो आप इनके पीएच याद कर लीजिए, आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, which finger shows the direction of current in Fleming left hand rule. तो फ्लेमिंग का जो लेफ्ट हैंड रूल है उसके अकॉर्डिंग जो करंट कौन सी फिंगर दिखाती है, तो तीन है वहां पर, एक तो थंब है और एक हमारी मिडिल फिंगर है और एक हमारी इंडेक्स फिंगर है। रिंग फिंगर कुछ नहीं है यहाँ पे, ठीक है, ये आंसर कुछ नहीं है, ये होती भी नहीं है। तीन फिंगर हमारी यहाँ पर यूज होती है, मैंने आपको बता दिया, थंब, मिडल और इंडेक्स। जो अंगूठे के बगल वाली फिंगर है उसको हम इंडेक्स कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर बात करें तो लेफ्ट हैंड वाला जो रूल है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बीच वाली फिंगर है, बीच वाले के बारे में पूछा गया है। आप यहाँ देखिए लेफ्ट हैंड की करंट, करंट कौन सी फिंगर दिखाती है, तो बीच वाली फिंगर यहाँ पर करंट दिखाती है। मिडल फिंगर आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। और अगर आपसे पूछा जाता मैग्नेटिक फील्ड कौन दिखाती है, तो आप बोलते इंडेक्स दिखाती है, ठीक है। अगर आपसे बोला जाता कि मोशन, थ्रस्ट या फिर मोशन कौन दिखाता है, तो आप उसको थंब कहते, या फिर फोर्स अगर आपसे बोल दिया जाता तब भी आप थंब ही कहते, ठीक है। चलिए आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, which of the following becomes a union territory of India in 1954 about 280 year of French rule. तो फ्रांस ने उस पर रूल किया था और उन्नीस सौ चौवन में हमने उसको यूनियन टेरिटरी बना दिया है, वो कौन सी इनमें से है? तो आंसर यहां पर हो जाएगा पंडुचेरी में फ्रांस ने राज किया था और वहां पर 280 साल के बाद फ्रांस ने हमें ओवरटेक किया था और उसके हमें मतलब दिया था, और उसके बाद हमने इसको यूनियन टेरिटरी बना दिया है जो अभी भी यूनियन टेरिटरी ही है। इसके लिए मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड करा रखी है, आप इसको फॉलो कर सकते हैं। वहां पर मैंने क्या किया है, सारे स्टेट, सारे यूनियन यूनियन टेरिटरी कैसे कैसे बने वो सारा मैंने इलेबरेट किया हुआ है। चैनल पर वीडियो है, आप डाल लीजिए और एक बार देखने की कोशिश कीजिएगा, आपको समझ आ जाएगा। तो पौंडुचेरी आंसर यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है, as of June 2019 who is the chairman of ISRO. इस ऐसे क्वेश्चंस के लिए आप CURRENT AFFAIR वाली वीडियो जो हमारी सुबह आती है उसको ज़रूर देखिए। आपको ये सब याद नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि आपको फिर वही पेपर के समय पर आप क्या करेंगे, ढूंढेंगे कि जो लेटेस्ट अपॉइंटमेंट हुआ है वो बताओ, तो वो दो चार दो चार लोग बता देते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, आपसे 2019 का पूछ लिया तो गड़बड़ा जाता है सीन। तो इसलिए आप ऐसा कीजिए, रेगुलर CURRENT AFFAIR वाली वीडियो आई थिंक ज़्यादा से ज़्यादा 15 या 20 मिनट की होती है, आप उसको स्पीड अगर थोड़ी सी और एक्स्ट्रा कर देंगे, 1.25 में सुन लेंगे तो आपको समझ भी आएगा और उसके बाद आपका टाइम भी थोड़ा बच जाएगा। मतलब 15 मिनट में आपकी वीडियो खत्म ही हो जाएगी कैसे ना कैसे करके। तो आपको 15 मिनट दीजिए, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, यकीन मानिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टैटिक जीके, और वहाँ पर जितने भी अपॉइंटमेंट्स हैं वो सारे रिवाइज कराता हूँ, और साथ-साथ जो भी उस टाइम पर अपॉइंटमेंट है, कोई भी स्कीम है, पूरी एक हफ्ते की ऑलमोस्ट मैं हर क्वेश्चन में रिवाइज कराता रहता हूँ, स्टेट रिवाइज कराता हूँ, तो बहुत यूटिलाइज करेगी वो आपको वीडियो। तो इसका आंसर तो आप हो जाएगा के सिवान, वो अभी भी नहीं बदले हैं, तो आंसर यहाँ पर के सिवान सही है। ठीक है, यहाँ पर बात करें तो इसरो, इसरो की फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसको फाउंड किया गया था विक्रम साराभाई ने और फाउंड हुआ था 15 अगस्त 1969 को। हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और एडमिनिस्ट्रेटर के सिवान है। इन्हीं के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है और इतनी बात आपको याद रखनी है। और इसकी सब्सिडरी अगर आप जानना चाहें तो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर इसकी सब्सिडरी है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, which of the following site is associated to the birth of Gautam Buddha. तो गौतम जो बुद्ध है उनके जो जन्म जहां पर हुआ था वो कौन सी जगह है? तो आंसर यहां पर हो जाएगा लुम्बिनी। लुम्बिनी यहां पर सही आंसर है। यहां पर आप देख सकते हैं बोध गया जहां पर उनको आ, क्या हुआ था, ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और सारनाथ वो जगह है जहां पर उन्होंने पहली बार, आई थिंक पहली बार उन्होंने क्या किया था, अपना उपदेश दिया था, मतलब ज्ञान दिया था। और कुशीनगर वहां पर उनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, यहां पर बात करें तो सिद्धार्थ उनका बचपन का नाम है। फाइव सिक्सटी थ्री बीसी में उनका जन्म हुआ था। नेपाल, लुम्बिनी वो जगह है जहां पर उनका जन्म हुआ था। उनकी माता का नाम महामाया है, फादर का नाम सिद्धोधन, सिद्धोधन है और यशोधरा उनकी वाइफ है, मतलब जिनसे शादी हुई थी, और उनके बेटे का नाम राहुल है। एग्जाम में सारे पॉइंट पूछे गए हैं। 29 ईयर में उन्होंने अपना घर छोड़ दिया था। उसके बाद सच, सच को ढूंढने के लिए कि जीवन का सच क्या है, और उसके बाद उनको जो महाभिनिष्क्रमण, जब वो घर छोड़ के गए थे उसको, उस प्रोसेस को कहा जाता था महाभिनिष्क्रमण। ठीक है, आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, the Vikramshila Gangetic Gangetic dolphin sanctuary is located. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार बहुत सारे शिफ्ट में लास्ट टाइम आपसे पूछी गई है तो मैंने यहां पर ले लिया इसको। तो विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी ये है बिहार में। अब बिहार में यहां पे कहां, तो आप बिहार का एक देख लीजिए, इलाहाबाद तो यूपी में है, हरिद्वार तो उत्तराखंड में है, विशाखापट्टनम तो आंध्र प्रदेश में है, तो भागलपुर हो जाएगा आंसर यहां पर सही, बी ऑप्शन यहां पर सही है। जो विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी है ये बिहार के भागलपुर में है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, Which of the following is highest civilian award of India? तो इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड कौन सा है? तो आंसर यहां पर हो जाएगा बी ऑप्शन सही है। अच्छा, दूसरे नंबर पर पूछा जाए तो आप बताएंगे इसको पद्म विभूषण। तीसरे नंबर पर पूछा जाए तो आप बताएंगे पद्म भूषण। अगर आपको चौथे नंबर पर पूछा जाए तो पद्म श्री। ये इस तरीके से इसका सीक्वेंस है। सबसे ऊपर भारत रत्न, उसके बाद पद्म विभूषण और पद्म भूषण और फिर पद्मश्री। ये सीक्वेंस है इसका जो हाईएस्ट की बात करें तो। आगे बात करें तो भारत रत्न, भारत रत्न 1954 से स्टार्ट हुआ था। पद्मश्री, पद्म विभूषण और ये जितने भी अवार्ड है ये सारे भी 1954 से ही स्टार्ट हुए हैं, ठीक है, जो मैंने अभी लास्ट स्लाइड में बताए थे। तो 1954 में इसको स्टार्ट किया गया था। पहले जो इनके प्राप्तकर्ता थे, जो पहले जिनको मिला था, सी राजागोपालाचारी, एस राधाकृष्णन और सी वी रमन जी, ये तीन लोगों को मिला था। आपको नाम याद रखना है, ठीक है। हमारे राष्ट्रपति जी इसको देते हैं। और यहां पर आपको बताऊं तो 2019 में जो लास्ट अवार्ड दिए गए हैं, 2019 में दिए गए हैं नाना देशमुख जी, भूपेन हजारिका जी और प्रणब मुखर्जी जी। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है what is the national game of USA? USA का नेशनल गेम क्या है? तो आंसर यहां पर हो जाएगा यूएसए का नेशनल गेम है बेसबॉल। आप ऐसे किसी भी देश का नेशनल गेम, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति ऐसे याद नहीं कर सकते। जो करंट में चल रहे हैं ना उनके जरूर आप याद करें। जैसे यूएसए तो चर्चित रहता ही है, तो इसका तो ऑलमोस्ट सबको सब कुछ पता होना चाहिए, क्योंकि ये एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर बात करें अगले क्वेश्चन की, which in which country is Hambantota port. ये बहुत ज़्यादा भी चर्चित रहा है। आपको मालूम होगा हम्बनटोटा पोर्ट में चाइनीज़ का कुछ अक्वायरमेंट हो चुका है, है ना। वहां पर उसी के आसपास हमारी जो भारत की कंपनी है उसने भी वहां पर एक्वायर लिया है, मतलब कुछ इक्यावन परसेंट का शेयर लिया हुआ है वहां पर। तो वहां पर बहुत कुछ काम चल रहे हैं। तो ये जो है हम्बनटोटा पोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। कहां पर है? तो आंसर हो जाएगा ये श्रीलंका में। ऐसे क्वेश्चन ही आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। इंडिया के अगर पोर्ट की बात की जाए तो दीनदयाल पोर्ट जो है वो गुजरात में है, पारादीप पोर्ट उड़ीसा में है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट महाराष्ट्र में है, विशाखापट्टनम तो नाम से ही पता चल रहा होगा आंध्र प्रदेश में है, मुंबई नाम से पता चल रहा है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी वेस्ट बंगाल में है, और चेन्नई, चेन्नई पोर्ट भी नाम से पता चल रहा है तमिलनाडु में है, न्यू बेंगलुरु पोर्ट कर्नाटका में है, और ये चिदम, चिदम्बरा, चिदम्बरानार पोर्ट ट्रस्ट तमिलनाडु में, ये नाम से नहीं पता चल रहा, तो आप इसको ज़रूर याद रखें। और कोचिन पोर्ट पता चल रहा है केरला में, और कमराजन, कमराजा राजर पोर्ट, कमराजर पोर्ट तमिलनाडु में है, और मोरगु गांव पोर्ट गोवा में है, ठीक है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, twinkling of star is mainly due to which phenomena. तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, साइंस का क्वेश्चन है। आंसर यहाँ पर हो जाएगा रिफ्रैक्शन की वजह से ऐसा होता है कि हमें स्टार्स ट्विंकल करते हुए नजर आते हैं। आपसे ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि जो आपको रात शाम के समय सन की जो लाइट है वो रेड दिखाई देती है, क्यों दिखाई देती है? तो वो आपको दिखाई देती है स्कैटरिंग की वजह से। ये सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं एग्जाम में, आपको ये याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है, ozone gas is present in which layer of atmosphere. तो किस एटमॉस्फेयर की लेयर में ओजोन गैस प्रेजेंट है? तो आंसर यहां पर हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर। सेकंड लेयर, अर्थ से सेकंड लेयर है जहां पर ओजोन गैस प्रेजेंट है। ओजोन गैस का फॉर्मूला होता है ओ थ्री। ओ ऑक्सीजन के तीन मॉलिक्यूल यहां पर अवेलेबल होते हैं। अगर यहां बात की जाए तो ट्रोफोस्फीयर, ट्रोफोस्फीयर में क्या क्या होता है? एरोप्लेन उड़ते हैं, मौसम संबंधित जितनी भी घटनाएं हैं वो यहां पर ही होती हैं। अगर बात की जाए ओजोन लेयर कहां पर है तो आप देख सकते हैं स्ट्रेटोस्फीयर में है। मेटोर्स, जो मेटेओर्स हैं वो मीजोस्फीयर में होता है। और सैटेलाइट कहाँ पे लॉन्च की जाती है, किस लेयर में सेटल की जाती है, तो थर्मोस्फीयर में इसको सेट की जाती है। ऑरोरा वाला जो, जो घटनाएं हैं वो भी थर्मोस्फीयर में ही होता है। एक्सोस्फीयर की बात करें तो यहाँ पर स्पेसशिप जाती है, ये सारे काम जो होते हैं अलग अलग लेयर्स में होते हैं। एक बार आप इसको और गौर से देख लीजिए जिससे आपको याद हो जाए। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, how many non permanent member does UN Security Council have. तो आंसर हो जाएगा दस है इस वक्त जो नॉन परमानेंट है। टोटल तो परमानेंट, टोटल मेंबर तो पंद्रह है, लेकिन दस है नॉन परमानेंट और पांच है परमानेंट। परमानेंट नॉन परमानेंट में भारत भी इस वक्त चुना गया, चुना हुआ है, मतलब भारत भी इसमें है। और अगर पांच की बात की जाए तो परमानेंट है, कौन कौन है? यूएसए है, रशिया है, चाइना है, फ्रांस है और यूके है, ठीक है। ये कंट्री आपको याद रखनी है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, which of the following Indian city has got UNESCO world heritage site tag. तो आंसर यहां पर हो जाएगा, अभी रिसेंटली में तो जयपुर को मिला है, लेकिन जयपुर ऑप्शन में ही नहीं है। जयपुर को मिल चुका है, अगर जयपुर ऑप्शन में होता तो फिर फिर आप सोचते, लेकिन अहमदाबाद इन इन सिटीज में से अहमदाबाद ऐसी सिटी है जिसको यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दे रखा है। और साथ साथ अभी रिसेंटली में कुछ टाइम हुआ है, I think पिछले साल, जयपुर को ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला हुआ है, ठीक है। आगे बात करें, यहां पर बात करते हैं अभी रिसेंटली, बिल्कुल रिसेंटली में दो साइट्स को यूनेस्को ने अपना वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया हुआ है। एक तो गुजरात की है धोलावीरा और एक तेलंगाना का रमप्पा टेम्पल है, ठीक है। यहां पर बात की जाए सबसे पहला जो पहला भारत का सबसे पहली साइट कौन सी थी, तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आप अजंता केव को लगाएंगे, लेकिन उसी साल चार साइट्स को दिया गया था। कौन कौन सी साइट है? तो आगरा का फोर्ट है जो कि उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है, 1983 में दिया गया था। अजंता केव को भी 1983 में दिया गया था जो कि महाराष्ट्र में है।
एलोरा केव जो कि महाराष्ट्र में है 1983 में दिया गया था और ताजमहल को भी उसी साल 1983 में उत्तर प्रदेश में जो लोकेटेड है वहां पर यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिल चुका है। भारत की इस वक्त टोटल 40 साइट्स हैं जिनको वर्ल्ड यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दे रखा है। आगे बात करें, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगी है तो लाइक जरूर करके जाइएगा और एटलीस्ट 10 से 20 लोगों को आप जरूर शेयर करेंगे, ऐसी आपसे आशा करता हूं। धन्यवाद।